कालस टीवी का सबसे कॉंट्रोवर्शल शो बिग बॉस के सीजन में कई बड़े बदला अब देखने को मिल रहे हैं बिग बॉस 13 के प्रिमेर होने के बाद से ही घर में धमाल मच गया है इस बार घर के अंदर दो कॉंट्रोवर्शल कंटेस्टेंस आए हैं पहले हैं हैंडसम हंक सिधार शुकला तो दूसरी है टीवी इंडस्ट्री की जानि मानी आक्ट्रेस रश्मी देशाई साल 2017 में टीवी सिरियल दिल से दिल तक में रश्मी देशाई और सिधार शुकला साथ काम कर चुके हैं रिपोर्स के मताबिक उस दोरान दोनों के बीच नस्दीकिया काफी बढ़ गई थी। सेट पर मौजूद सूत्रों के हिसाब से अक्सर दोनों साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करते थे। दोनों के अफैर के चर्चे खूप थे। लेकिन सीरिल की शूटिंग के दोरान सिधार चुकला की नस्दीकिया उनकी को स्टार जैस्मीन भसीन से भी बढ़ने लगी थी। रश्मी को ये बात अच्छी नहीं लगी और उन्होंने सिधार चुकला से दूरिया बना ली। दोनों का ये रिष्टा जादा लंबा ना चल सका और दोनों का आप ब्रेक अप हो गया। हाला कि जब सिधार तो जैस्मीन से उनके रिष्टे के बारे में पूछा गया तब दोनों ने किसी भी रिष्टे से इनकार कर दिया था। दरसल बिग बॉस 13 के प्रेमिर के दोरान सभी कंटेस्टिन को एक बैंड दिया गया था। शो का फॉर्माट ये था कि जिन लोगों के बैंड मैच होंगे उनने बैट शेयर करना होगा। वही सिधार चुकला और रश्मी देसाई के बैंड मैच हो गये। इसके बाद एक ही बैट शेयर करने को लेकर दोनों के बीच कहा सुनी हो गई। हाला कि बाद में रश्मी देसाई सिधार शुकला के साथ बैट शेयर करने को रेडी हो गई थी। फिलहाल दोनों को एक साथ घर में देखकर उनके फैंस बेहत खुश है। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या आने वाले दिनों में बिग बॉस के घर में रश्मी देसाई और सुधार शुकला फिर से एक हो पाएंगे या नहीं।